नमस्कार दोस्तों दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel technical Hindi Guruji में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बताने वाला हूँ कि जो एग्ज़ाम, जो आपने यूपी बीएड का एग्ज़ाम दिया था, अब counselling कराने का टाइम आ ही चुका है, ज़्यादा नज़दीक है। और counselling का प्रोसीजर एंड गाइडलाइंस जो है वो लखनऊ यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर अपलोड हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में यही बात करने वाले हैं। और फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, जो ऑनलाइन counselling है वो इसी साल से स्टार्टिंग हुई है। इससे पहले ऑफलाइन counselling होती थी, बच्चों को ज़्यादा प्रॉब्लम होने के कारण इन्होंने ऑनलाइन counselling लखनऊ यूनिवर्सिटी ने करा दी की व्यवस्था की है। तो फ्रेंड्स, हम बात करने वाले हैं कि वो नोटिस आया था, उसमें कुछ गाइडलाइंस दिए थे, वो गाइडलाइंस हम आज की वीडियो में जानने वाले हैं। फ्रेंड्स, वीडियो को पूरी देखती रहिए। फ्रेंड्स, आप वीडियो को पूरा देखें जिससे आपको कोई गलती ना कर सक करें, उसका जो counselling होगी उसमें कोई गलती ना हो सके। तो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं counselling. फ्रेंड्स, आपको बताने से पहले कहना चाहूँगा, अगर आपने हमारे चैनल पर नहीं किया है सब्सक्राइब तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। हम यूपी बीएड की पल पल की अपडेट्स आपको नोटिफिकेशन जो आता है उसकी वीडियो के थ्रू आपको बताते रहते हैं और गवर्नमेंट वैकेंसीज कोई भी आती है आपको बताते रहते हैं। फ्रेंड्स, जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर फ्रेंड्स आप जानना चाहते हैं यूपी बीएड का पल पल की अपडेट तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब, बेल आइकन को जरूर दबा लें, जिससे हमारी कोई लेटेस्ट वीडियो आप तक नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके और वीडियो को सबसे पहले देख सकें। तो फ्रेंड्स, अब रही counselling के बाद, जो counselling है यहाँ पर देख देख रहे हैं आप। फ्रेंड्स, मैं आपको जो है पूरी बात जल्दी जल्दी बता देता हूँ जिससे वीडियो ज़्यादा बड़ी नहीं हो। और फ्रेंड्स, मैं आपको जो है फर्स्ट counselling का जो counselling राउंड जो दिए हैं वो first counselling, pool counselling, direct admission. Friend, मैं आपको पहले इस वीडियो में फर्स्ट counselling बता देता हूँ जिससे वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो, आप भी बोर ना हो। और जो है pool counselling, counselling direct एडमिशन जो फ्रेंड्स मैं सेपरेट वीडियो दूसरी बना दूंगा, आज नहीं तो मैं कल बना दूंगा, आज बना दूंगा या तो कल ही बना दूंगा और आपको वीडियो प्रोवाइड करा दूंगा। तो फ्रेंड्स, ये यहाँ पर देखिए आप ऊपर लिख रहा है only candidate who make the it to the UP JEE B.Ed 2018 merit list are the eligible to the participate in the counselling. The online counselling commence from first week of June. Friend, यहाँ देख रहे हैं आप जो counselling जो होगी फर्स्ट वीक में होगी। तो फ्रेंड्स, इसके बाद यहाँ पर जो है counselling राउंड फर्स्ट चालू होता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको रजिस्ट्रेशन से पहले मैं आपको थोड़ा जानकारी दे दूँ। यहाँ पर लिखा है recruitment the participation in counselling, जो पार्टिसिपेट करेंगे counselling में उनके लिए थोड़ा मैं बता दूँ। देखिए, सबसे पहले यहाँ पर आता है बैंक अकाउंट डिटेल। तो सबसे पहले आपको एक बैंक अकाउंट ओपन करा लेना, अगर नहीं है तो आप बैंक अकाउंट ओपन करा लीजिए, इसकी आपको ज़रूरत पड़ने वाली है। उसके बाद या तो आपके नाम का होना चाहिए, कैंडिडेट नाम का, या आपके पिताजी का नाम का, या आपके माताजी का नाम का। और उसमें जो होनी चाहिए आपका bank account, IFSC code, bank name और बैंक ब्रांच क्या है वो ब्रांच का नाम उसमें मेंशन होना चाहिए। उसके बाद हम बात करते हैं, in case the candidate is not allowed a seat advance the college fees paid In first counselling and full college fees paid the poll counselling board. यहाँ पर फ्रेंड ये बता रहे हैं कि अगर आपकी बाई चांस किसी कारणवश आपको कॉलेज नहीं मिल पाता है आप, तो आपकी जो फीस होगी वो आपके अकाउंट पर रिफंड की जाएगी। इसीलिए ये अकाउंट डिटेल मांग रहे हैं। अकाउंट डिटेल आप डालेंगे, अगर आपकी कॉलेज नहीं मिल पाता तो आपके अकाउंट में ही जो फीस होगी वो आपको रिफंड कर दी जाएगी। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नीचे जब हम देख रहे हैं for candidate appearing in qualifying examination in 2018, तो यहाँ पर लिख रहा है it is the mandatory for those candidates who have appeared the eligibility qualifying examination in 2018। Friends जो इन्होंने बीएड का जो एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया था वो क्वालिफाइंग है, जो एलिजिबल हैं इसके लिए upload their qualifying examination marksheet at at the time of counselling registration. तो फ्रेंड्स हम बता रहे हैं कि जो रजिस्ट्रेशन है आपको उसमें अपनी जो मार्कशीट है लास्ट ईयर की वो आपको स्कैन करके अपलोड करना होगा। <clears throat> और फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख रहे हैं for and this they board require the scan marksheet copy qualifying examination case in appearing. Friend <clears throat> यहाँ पर आप बता रहे हैं कि अगर आपकी मार्कशीट जो है वो आ जाती है जब counselling होगा तब तक, क्योंकि आपकी ओरिजिनल मार्कशीट एकदम नहीं आ सकती, तो अगर आ जाती तो अच्छी बात है, नहीं तो अगर बाई चांस नहीं आती है मार्कशीट आपकी ओरिजिनल लास्ट ईयर की, तो यहाँ पर भी बताया इन्होंने, यहाँ पर वो लिख भी रहे हैं original only original marksheet will be accepted. जो ओरिजिनल मार्कशीट है भाई आपके लिए एक्सेप्ट होगी। अगर बाई चांस यहाँ पर दे रहे हैं no provisional internet marksheet will be accepted unless it is verified by principal of of the college और रजिस्ट्रार ऑफ द यूनिवर्सिटी. यहाँ पर बता रहे हैं कि अगर आपकी ओरिजिनल मार्कशीट नहीं आती है तो आप जो इंटरनेट की मार्कशीट निकलवा के कॉलेज के प्रिंसिपल से, यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार से आप उसे मतलब जो है अटेस्ट करा लीजिए, वेरीफाई करा लीजिए, आपके लिए फिर वो मान होगा। आगे हम बात करते हैं कि फर्स्ट counselling जो होगा, अब हम बात करें फर्स्ट counselling की, तो फर्स्ट counselling सबसे पहले आपके लिए रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने के लिए फर्स्ट होगा स्टेप वन आपके लिए। अब रजिस्ट्रेशन फ्रेंड आपकी counselling जो है स्टार्ट हो चुकी है। आपको फर्स्ट रजिस्ट्रेशन में आपको करना है। The counselling would be divided into phases on the basic of state rank. आपकी यहाँ बता रहे हैं कि जो आपकी counselling होगी वो आपकी स्टेट रैंक से होगी, ना कि आपकी जो आपकी होती है जनरल रैंक, कैंडिडेट रैंक जो भी होता है उससे नहीं होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको बताया गया है कि मैं आपको बता देता हूँ, ज़्यादा टाइम नहीं लेता हूँ। Candidate have the login using the login detail have the forgotten. Friends आप जो हुए हैं जो आपकी counselling डिटेल होगी, counselling लेटर जब आप डाउनलोड करेंगे फ्रेंड्स, अब अगर आप अपनी counselling login आईडी ओपन करेंगे, अगर बाई चांस और लॉगिन नहीं होती तो आप उससे रीजनरेट भी कर सकते हैं और आप अपनी आईडी को लॉगिन कर सकते हैं। Upon login the have the have to fill the detail of the bank account. सबसे पहले आपको अपनी बैंक अकाउंट की डिटेल उसमें मेंशन करना है। उसके बाद candidate appearing the qualifying examination in the 2018 and whose result has the been declared to the mark एवं स्कैन। मैंने पीछे बताया भी था आपको, यहाँ पर आपकी जो लास्ट ईयर की मार्कशीट है वो आपको अपलोड करनी होगी। अगर आपकी मार्कशीट ओरिजिनल नहीं आ पाती है तो आप प्रिंट आउट निकलवा के कॉलेज के प्रिंसिपल यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार से उसे मतलब अटेस्ट करा लीजिए, उसके बाद आप स्कैन कीजिए। अब स्टेप सेकंड आता है counselling fees and advance college fees payment. उसके बाद हम बात करते हैं कि जो आपके लिए फ़ीस देना होगा वो पाँच हज़ार सात सौ पचास यानी कि five thousand seven five zero होगा, आपकी फ़ीस पे करना होगा। फ्रेंड्स, आपको सात सौ पचास रुपये Counselling फ़ीस जाएगा और पाँच हज़ार रुपये एडवांस्ड कॉलेज फ़ीस जाएगा। आप ऑनलाइन मोड पर जाएंगे, ना कि ऑफलाइन। कोई ड्राफ्ट चालान नहीं बनाना पड़ेगा। आप नेट बैंकिंग या डेबिट कार्ड या अपने क्रेडिट कार्ड से इसे चालान कर सकते हैं। उसके बाद आता है in case the candidate is not allotted a seat the advanced college fees are the पाँच हज़ार वुड the refunded. Friends, हम बता रहे हैं कि अगर आपको बाई चांस कॉलेज नहीं मिल पाता है तो आपको पाँच हज़ार रुपये रिफंड कर दिए जाएंगे आपके अकाउंट में, इसलिए आपका अकाउंट मांगा जा रहा है। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूँ सात सौ पचास रुपये Counselling फ़ीस जो होगी वो आपको नहीं रिफंड की जाएगी। अगर आपको कॉलेज नहीं मिलता बाई चांस तो आपको पाँच हज़ार रुपये रिफंड किए जाएंगे, केवल पाँच हज़ार रुपये। यहाँ पर दे भी रहे हैं the counselling fees R S सात सौ पचास नॉन रिफंडेबल, आपकी सात सौ पचास रुपये रिफंड नहीं किया जाएगा। Only registered candidate will be the. अब आता है कि आपको कॉलेज चॉइस फिलिंग करनी है। थर्ड स्टेप जो है चॉइस फिलिंग करनी है। चॉइस फिलिंग करने के लिए before choosing filling candidate have the verify of the following. यहाँ पर फ्रेंड आप देख रहे हैं option of the Sanskrit by the default is the set as on set at no application only the those graduated on the Sanskrit third year. तो फ्रेंड्स यहाँ पर बता रहे हैं कि आपका ग्रेजुएशन जो भी है B A B tech B S C कुछ भी हो, उसमें अगर आपने संस्कृत से किया है तो आप वहाँ पर भी ऑप्शन आएगा कोई, वहाँ पर भी ऑप्शन में आप संस्कृत को कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर option the correct their gender in case, यहाँ पर बता रहे हैं कि आपको जब फॉर्म फिलअप किया था अगर जेंडर गलत पड़ गया तो आप जेंडर को भी चेंज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ दिया है candidate registered the counselling have to the choosing according to the preference.
यहाँ पर बता रहे हैं कि candidate can give the many choice. यहाँ पर बता रहे हैं कि फ्रेंड्स आप जो है काफ़ी जो आपको एक दो नहीं, आप जितना मन चाहे काफ़ी आप कॉलेज चॉइस कर सकते हैं। यहाँ पर साफ साफ लिखा है candidate can give as many choice as that band. कितने भी कॉलेज आप ज़्यादा से ज़्यादा कॉलेज चॉइस करने के लिए आपको ऑप्शन दिए जाएंगे। यहाँ पर और देना है कि lower rank candidate are advised the give more choices. अगर यहाँ पर दे रहे हैं कि अगर किसी बच्चे का या किसी का रैंक जो है वो थोड़ा लो है तो वो काफ़ी कॉलेज मोर चॉइस करें, काफ़ी कॉलेज चॉइस करता है, जिससे उसको ये महसूस ना हो कि मुझे भी कॉलेज नहीं मिला, आपको भी कॉलेज मिल सकता है। उसके बाद आता है choice can be previewed the rearranged any number of time final submission. ये आपको फाइनल सबमिशन नहीं जब तक होता तब तक आप ये कर सकते हो, उसके बाद आप नहीं कर सकते। उसके बाद होता है कि choices can be filled in multiple session, there is option to save these choices for the logging out, data not the will the lost. यहाँ पर बता रहे हैं कि जो सेशन जो आपको सेव करेंगे, अगर फ्रेंड एक बार और मैं आपको बता दूं कि जो आपको जो, जो आप जो कॉलेज लॉक करेंगे, अगर आप कॉलेज लॉक नहीं करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, वो कुछ टाइम बाद अपने आप ही लॉक हो जाएगा, जिससे आपके लिए कोई लॉस नहीं होगा। यहाँ पर साफ साफ लिख रहे हैं do not the save will be lost. अगर आप नहीं करते हैं सेव तब भी वो अपने आप खुद से सेव हो जाएगा। कॉलेज चूज़ करते हैं उसके बाद आप जो नहीं सेव नहीं कर पाते तो नहीं हो पाया, लॉक अपने आप हो जाएगा फ्रेंड वो। उसके बाद दे रहे हैं the choice filled the by candidate final the can not change once locked, thus their own interest can be successfully large the number of choice of college is the required order the preference. If the candidate has submitted choice the lock not the after last date choosing filling is over is the automatically we lock the before. यहाँ पर फ्रेंड्स ये सब सब दे रहे हैं कि अगर आप पूरा यही दिया है कि अगर आप कॉलेज जो है लॉक करते नहीं, अगर आप नहीं कर पाते तो अपने आप लॉक हो जाएगा लॉक होने से पहले। उसके बाद हम बात कर लेते हैं स्टेप फोर की, कॉलेज अलॉटमेंट। फ्रेंड्स अब आता है आपको थर्ड ऑप्शन बाद कॉलेज अलॉटमेंट। कॉलेज आपने लॉक कर दिया, उसके बाद कॉलेज अलॉटमेंट होगा, कॉलेज आपके लिए बताया जाएगा। College allotment will be done strictly on the basic on the rank. आपकी जो स्टेट रैंक है उस हिसाब से आपको कॉलेज अलॉट किया जाएगा, आप डाला है उसके हिसाब से state reservation policy followed aided government college only.
Seat allotted result will be available candidate login only. तो फ्रेंड जो आपको बताना है कि जो आपको कॉलेज अलॉट होगा, आप अपनी ही पता चलेगा, अपने आईडी पर लॉगिन कीजिए, वहाँ से आपको पता चल जाएगा कौन सा कॉलेज आपको मिला है, आपकी काउंसिल कॉलेज भरे हैं, आपने कॉलेज लॉक किए हैं उस अकॉर्डिंग से। स्टेप फोर है provisional allotment cum confirmation letter download. उसके बाद यहाँ बताना है कि आप जो एक कन्फर्मेशन लेटर आएगा उसे आप डाउनलोड कर लीजिएगा। In case the college fees more than advanced college fees, the candidate will be the balance amount than the 3 days of the college allotment before the download provisional allotment cum confirmation letter. Friends यहाँ बताना है आप जब कंफर्मेशन जो है लेटर जो है आप ले, आप जो कंफर्मेशन लेटर आप डाउनलोड करेंगे अपनी लॉगिन आईडी से, वहाँ पर आपको कॉलेज भी दिखाया जाएगा, लेकिन आपको जब आप उसको किसी जो कॉलेज मिलेगा वहाँ आप जब एडमिशन के लिए जाएंगे तब जो आपको जो बताया गया है कि allotment before the provisional allotment आपको तीन दिन के अंदर three days of college before the download provisional आपको जो फीस पे करनी होगी वो तीन दिन के अंदर आपको फीस पे करना होगा। जब आप एडमिशन किसी कॉलेज में लेते हैं आपको तीन दिन के अंदर फीस पे करना होगा। In case the college the less than the college fees they can download a provisional allotment confirmation letter. Access the fees amount will be the refundable. यहाँ पर ये बताना है कि जो आपको रिफंड कर दी जाएगी फीस, अगर आपको कोई in case the fees less than होता है तो आपको लेस कर दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ आता है S C S T candidate will be the opted the zero fees the upload their income certificate the directly in the provisional allotment confirmation letter. However the However, they have the get their proper income certificate verified the allotment college. In the case the certificate found to be incorrect of the pay, यहाँ पर ये दे रहे हैं फ्रेंड्स कि जो एस सी एस टी वाले कैंडिडेट हैं, अगर उन्होंने जीरो फीस के लिए उन्होंने अगर अप्लाई किया है, मान लीजिए उन्होंने डाला है, उन्होंने मांगा था एस सी एस टी के लिए वो इनकम सर्टिफिकेट, अगर उन्होंने इस अगर जीरो बैलेंस के लिए मतलब किया है फीस के लिए, तो वो कॉलेज में जाकर एस सी एस टी वाले पहले बात तो आपका इनकम सर्टिफिकेट साथ ले जाना है और वो पहले भी वेरीफाई हो चुका है, लेकिन आप कॉलेज में ले जाना है, फिर भी आपको क्रॉस वेरीफाई करना वहाँ पर कराना पड़ेगा, यही इसमें दिया है। और वहाँ पर कॉलेज में जाकर आप क्रॉस वेरीफाई करा लीजिए। सिक्स स्टेप जो आता है report to allot college. The candidate will report allot college within seven days the from the allotment original document with allotment college. Friend यहाँ बता रहे हैं कि आपको जो सात दिन के अंदर कॉलेज में ओरिजिनल डॉक्यूमेंट को वेरीफाई कराना जाना होगा। उसके बाद original document physically verified principal allotment, original verification आप कॉलेज में कराना होगा फिजिकली वेरीफाइड प्रिंसिपल, प्रिंसिपल से। उसके बाद आता है, और फ्रेंड मैं आपको बता दूं यहाँ पर देख रहे हैं डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड रिपोर्टिंग। यहाँ पर मैं आपको डॉक्यूमेंट बता दूं क्या क्या डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर दे रहे हैं print out the provisional allotment cum confirmation letter. Confirmation letter की प्रिंट आउट लखनऊ यूनिवर्सिटी पोर्टल से आपको मिलेगा, वहाँ से आप इसे डाउनलोड करके वहाँ ले जाना है आपको print out.
यहाँ पर ये दे रहे हैं फ्रेंड, मैं आपको ऊपर थोड़ा बता दूँ, candidate would need the carry original. Friend आपको ओरिजिनल पूरा आपको सर्टिफिकेट ले जाना है। उसके बाद वन सेल्फ अटेस्ट कॉपी, एक सेल्फ अटेस्ट कॉपी भी ले जानी है फोटो स्टेट। और उसके बाद आपको एक provisional allotment cum confirmation letter जो उसका प्रिंट आउट ले जाना है। उसके बाद आपको जो फॉर्म भरा था आपने एप्लीकेशन फॉर्म वो ले जाना है। उसके बाद एडमिट कार्ड ले जाना है और एक आपको स्कोर कार्ड आया था वो स्कोर कार्ड ले जाना है। आपको द डेट ऑफ बर्थ की आप प्रूफ के लिए आपको हाई स्कूल की मार्कशीट ले जानी है। All marksheet and certificate up to आपने जितनी पढ़ाई की है वो ऑल मार्कशीट आपको सभी ले जानी है विद सर्टिफिकेट के साथ। उसके बाद आता है category, sub category and weightage certificate, category certificate, sub category या सब कैटेगरी सर्टिफिकेट, बेटे सर्टिफिकेट इन ओरिजिनल, ओरिजिनल ले जाने हैं। उसके बाद आता है ओरिजिनल फ़ोटो आईडी। ओरिजिनल अगर आपको कोई ओरिजिनल फ़ोटो आईडी है जैसे कि आधार कार्ड हो गया, पैन कार्ड हो गया, ये ले जाना आपको by government issue, government issue हो उसको ओरिजिनल फ़ोटो आईडी। तो फ्रेंड्स मैंने आपको बता ही दिया फर्स्ट Counselling जो था मैंने आपको बता दिया, लेकिन जो और जो बच्चे हैं मैं आपको बता दूंगा उनमें कैसे क्या करना है, आपको Direct एडमिशन कैसे लेना है, वो पूरा मैं आपको प्रोसेस अगली सेपरेट वीडियो बनाऊंगा उसमें बता दूंगा। आज बना दूंगा फ्रेंड, आज नहीं बना पाया बाई चांस, तो मैं कल आपको सुबह आपको प्रोवाइड करा दूंगा वीडियो के माध्यम से। फ्रेंड्स मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा और अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलना। चैनल को जरूर से अपने फ्रेंडों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना जिससे उनको भी इसका भी पता चल सके। और फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगली वीडियो में आपको बताऊँगा जो रह गए हैं और ऑप्शन Counselling के Direct एडमिशन एंड और जो रह गया था पोले Counselling वो भी आपको बता दूंगा। तो फ्रेंड्स धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।